फ्रेंड्स, मैं मोहित indiabinocularshop से। आ, मैंने आज कुछ वीडियोस आपके साथ शेयर किए twenty by eighty long range binoculars, उसमें छोटे हाई जूम वाले binoculars भी थे। अब जो मीडियम वीडियो है वो मीडियम या हल्के से मीडियम से बड़े binoculars हैं, लेकिन ये सारे जूम वाले हैं। इसमें हमारे पास चार binoculars हैं, दो konus के हैं और दो आ, एक निकॉन का है और एक luxun कंपनी का है, इम्पोर्टेड है। जो binoculars हैं उनके ये बॉक्सेस हैं, इस तरह से बॉक्स में आते हैं, आप देख रहे हैं। konus का जो आपका है दस से तीस इंटू साठ, मतलब दस से तीस एक्स पावर में है और साठ एम एम लेंस का साइज़ है। आ, तो आ, इसका मतलब ये हुआ कि साठ एम एम का जैसे आप टेलीस्कोप लेते हैं तो इसमें दो टेलीस्कोप लगे हैं और दस से तीस एक्स वेरिएबल पावर है, तो एस्ट्रोनॉमी के लिए अच्छे हैं, लॉन्ग रेंज के लिए अच्छे हैं। दूसरा जो है वो आठ से चौबीस इंटू पचास, अगर आपको ज़्यादा हाई वेट में नहीं जाना, ज़्यादा बल्क में नहीं जाना, जैसा आप देख रहे हैं डब्बे से लग रहा है, तो आप ये छोटा वाला ले सकते हैं आठ चौबीस इंटू पचास। इनकी रेट्स क्या है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। फिर तीसरे नंबर पर हमारे पास निकॉन का है दस बाईस पचास, इस तरह से बॉक्स में आता है निकॉन की ब्रांडिंग में। चौथे नंबर में luxun कंपनी का है दस चौबीस और पचास। अब एक्चुअली binoculars कैसे लगते हैं और उनके बैग्स हैं या एसेसरीज़ क्या क्या साथ में आती हैं, उस पर डिस्कशन करते हैं। अब आप ये देख रहे हैं ये चार binoculars हैं, दस तीस साठ konus का, आठ चौबीस पचास फिर konus का, और ये निकॉन का है, एकोलॉन सीरीज़ में आता है, बहुत ही पॉपुलर मॉडल है, दस बाईस पचास। और चौथे नंबर पर luxun का है दस चौबीस पचास। इन सब पे कभी ना कभी वीडियो बने हैं एक्सेप्ट konus के, ये हमारे पास न्यू एडिशंस हैं, तो मैंने कहा चारों को क्लब करके एक वीडियो बनाऊँ। चारों को मैंने कंपेयर किया तो अगर सिर्फ आप मेरे से परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं तो सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस निकॉन की थी, एब्सोल्यूट क्लैरिटी थी। आ, लेकिन क्योंकि जूम बाइनोकुलर है तो आप ज़्यादा जब जूम करते हैं तो पिक्चर डेफिनेटली जो ऑप्टिकल इमेज है वो पास तो आएगी लेकिन वो डिम हो जाएगी, तो उसकी जो शार्पनेस है हल्की सी घटेगी। इस चीज़ के साथ आपको लिव अप करना पड़ेगा अगर आपको जूम बाइनोकुलर चाहिए, लेकिन फिर वो ऑब्जेक्ट बहुत पास आ जाता है। तो अगर आपने पैनोरामिक व्यू लेना है, एक लॉन्ग लैंडस्केप लेना है ब्रॉड, तो आप उसमें जूम ना बढ़ाइए, टेन एक्स पावर पे आप यूज़ यूज़ कीजिए या एट एक्स पावर पे आप यूज़ कीजिए। और अगर आपको ऑब्जेक्ट को पास लाना है तो आप उस इसमें लीवर बने हुए हैं, जैसे आप देख रहे हैं इस केस में, जैसे ये लीवर बना हुआ है, आप घुमाते जाइए, ये तीस एक्स पावर तक आ जाएगा, दस से तीस एक्स पावर का। चारों binoculars जो मैंने टेस्ट किए, जैसा मैं बता रहा था निकॉन में काफ़ी शार्पनेस थी, क्योंकि वो इस वजह से क्योंकि निकॉन का जो है वो फुली फुली नहीं मल्टी कोटेड है और बैक फोर prisms में है, तो ये दोनों चीज़ की वजह से उसकी इमेज जो थी वो ब्राइट थी। सेकंड नंबर पे जो मैं ब्राइटनेस की बात करूँगा तो मुझे luxun की लगेगी, आ, ये वाला बाइनोकुलर।
इस, इसके इमेज भी, ये भी प्रिज्म्स जो है मल्टी कोटेड हैं, लेकिन bk-7 में है। सारे binoculars जो हैं bk-7 prism में है ये दोनों, और ती, तीसरे नंबर पे luxun, ये तीनों bk-7 पे है। सिर्फ निकॉन का जो है वो बैक फोर में है, तो उसका एक एज है। अब सब में आप देख रहे हैं इस तरीके से कोने में लिवर लगा हुआ है, और अगर आपने जब भी फोकस करना है तो आपको इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है कि जब आप दूर का ऑब्जेक्ट देख रहे हैं और उसके बाद पास का देख रहे हैं तो आपको फोकस एडजस्ट करना पड़ेगा यहाँ से, इधर से, ये आपको एडजस्ट करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपको शार्प पिक्चर बनानी है तो दोनों आई की एडजस्टमेंट किसी भी binocular में करनी बहुत ज़रूरी है। ये एक गोल्डन थंब रूल है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो पिक्चर की जो शार्पनेस है एक आई में शायद कम रहे या एक आई में थोड़ा सा ब्लर रहे, फिर आप आ, आ, हमें फ़ोन करेंगे या कस्टमर केयर पे फ़ोन करेंगे कि हमें एक आई से दिखाई नहीं दे रहा। वो इस वजह से क्योंकि आप जब भी binocular यूज़ करते हैं दूर और पास को, आप कोशिश कीजिए दोनों आई की फोकसिंग आप कर लें। अमूमन फोकसिंग यहाँ से होती है, आ, लेकिन किसी binocular में राइट आई फोकसिंग भी होती है। तो अगर यहाँ फोकस है तो इसका मतलब मुझे लेफ़्ट आई से फोकस करने के, लेफ़्ट आई बंद करने के बाद राइट आई से यहाँ से मैं फोकस कर लूँ आराम से। और अगर मुझे लेफ़्ट आई की इसमें फोकस करनी है तो मैं ये राइट आई ऐसे बंद करके यहाँ से डायप्टर से लेफ़्ट आई का फोकस कर लूँ, जब पिक्चर शार्प आ जाए वहाँ छोड़ दूँ। और ये जूम का लीवर है बढ़ाने घटाने के लिए। स्ट्रैप्स आपने यहाँ डालने हैं, आपने जब भी यूज़ करना है या अपने फ्रेंड्स को या फैमिली मेम्बर्स को देना है, स्ट्रैप यहाँ डाल के यूज़ करना है। आ, मुझे सारे चारों binoculars ठीक लगे, लेकिन ऑब्वियसली ब्राइटनेस के हिसाब से निकॉन विन करता है। प्राइस की बात कर लें और चीज़ों की बात कर लें तो इनके जो बैग्स हैं ये आप देख रहे हैं, ये konus के बैग्स हैं। बेसिकली निकॉन का प्रीमियम बैग है, हर तरीके से प्रीमियम है इसमें निकॉन। चौथे नंबर पे luxun का है। आ, इनकी प्राइस की बात कर लेते हैं, जो 10 30 60 है वो आपको साढ़े सात हज़ार का पड़ता है। एज ए कॉम्प्लीमेंट्री हम binocular अडेप्टर आपको साथ में दे रहे हैं, क्योंकि हम समझ सकते हैं, मैंने भी जब व्यू किया कि हाथ थक जाते हैं, आप दो मिनट से ज़्यादा आप होल्ड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये हाई जूम्ड binoculars हैं। बेस्ट बेटर है कि आप एक ट्राइपॉड लें, अगर घर में कैमरा ट्राइपॉड है उस पर माउंट करें। Binocular अडेप्टर मैं आपको फ्री में दूंगा इन तीनों जूम binoculars के साथ। निकॉन के केस में already L shape binocular adapter company साथ में देती है, क्योंकि रियलाइज़ करती है कि आपको ट्राइपॉड पे लगाना ही पड़ेगा अगर लंबे टाइम तक ऑब्जर्व करना है। तो ये binoculars हमें तब लेने हैं जब लॉन्ग ऑब्जर्वेशन करनी है, लॉन्ग डिस्टेंस ऑब्जर्वेशन करनी है और लंबे टाइम तक देखना है, आ, कोई भी मूवमेंट है कहीं नज़र रखनी है फेंस पे, फार्म हाउसेस पे या सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से। आ, नहीं तो नॉर्मल binoculars हमारे पास आपको मिलते ही हैं eight by forty two, ten by forty two, ten by fifty, twelve by sixty या एस्ट्रोनॉमिकल ट्वेंटी बाई एटी जो मैंने पहले वीडियो बनाया था। आ, इनके वेट की बात कर लूँ तो ये 1400 ग्राम में है, तो आप सोच सकते हैं हैवी है।
दूसरा वाला जो है ये 822 ग्राम में है, निकॉन वाला जो है 960 ग्राम में है और जो चौथा luxun वाला है वो करीब साढ़े आठ सौ ग्राम में है। नियरेस्ट फोकसिंग डिस्टेंस जो है वो इनके अलग अलग हैं सबके, आ, किसी का छः मीटर है, किसी का आठ मीटर है। निकॉन वाले का जो है वो करीब पंद्रह मीटर के आसपास है उसका नियरेस्ट फोकसिंग डिस्टेंस। और जहाँ तक एरिया की बात है, सबसे ज़्यादा एरिया यही दिखाएगा क्योंकि इसमें साठ एम एम का लेंस है और दस से तीस एक्स पावर है, तो बड़े लेंसेज हैं तो ऑब्वियसली फील्ड ऑफ व्यू इसका थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा। क्लैरिटी की बात दोबारा बोलूँगा मैं, निकॉन ही बेस्ट है इसके अंदर। सेकंड नंबर पर शायद मैं luxun रखूँ और उसी के साथ साथ ये भी है, हालांकि इसमें मल्टी कोटेड लेंसेज नहीं है, कोटेड हैं या फुली कोटेड लेंसेज हैं। तो अगर आपको लेने हो मेरी वेबसाइट indiabinocularshop.com और मेरा व्हाट्सएप नंबर nine eight double nine two one double two double two nine five six zero six eight seven zero nine five. मैं मोहित अब साइन ऑफ करता हूँ। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा, इसे लाइक कीजिए। जल्दी मैं हाजिर हूँ दूसरे वीडियो के साथ। Thank you.